हे तो चलो आज बनाते हैं प्रीटी से रेड एंड वाइट कलर के ब्यूटीफुल से इयररिंग। तो फटाफट मैंने कोरस कॉटन लिया है जिसको मैं पीसेस में कट करूंगी। ये वाला बेस मैंने इसीलिए लिया है क्योंकि इस बेस की वजह से जो भी हमारा इयररिंग होगा उसकी शेप आराम से होल्ड हो जाएगी। इस बेस के ऊपर हमें व्हाइट कलर का कॉटन फैब्रिक अटैच करना है। Fabric glue या B-7000 glue किसी भी ग्लू का आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट के लिए मैंने यहाँ पे बीड्स लिए हैं। मैंने यहाँ पे रेड एंड वाइट दो कलर के बीड लिए हैं। आप अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग किसी भी कलर के कॉम्बिनेशन में बीड्स को ले सकते हैं। साथ में बीड्स को अटैच करने के लिए मैं यहाँ पे नायलॉन thread का यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले हमें रेड कलर की जो Beads हैं उनको सेंटर में अटैच किया। उसके साइड में मैं व्हाइट कलर के Beads की एक लेयर बना रही हूँ।
Beads
को अटैच करने के लिए thread के साथ साथ मैं यहाँ पे ग्लू का भी यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम है तो आप thread की हेल्प से भी Beads को अटैच कर सकते हो। सेंटर में जो रेड कलर के Beads हैं उनके साइड में हमें दो लेयर व्हाइट कलर के Beads की लगानी है। मैं यहाँ पे जो व्हाइट कलर के Beads हैं उनको सर्किल में नहीं लगा रही हूँ। स्केल की हेल्प से थोड़ा सा प्रेस करके हम इसको डिफरेंट शेप देंगे। आप चाहो तो सर्किल शेप में भी बना सकते हो। दोनों जो व्हाइट कलर के राउंड्स थे वो हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब मैं स्केल लूंगी और थोड़ा सा Beads को प्रेस करूंगी अंदर की साइड। व्हाइट लेयर कंप्लीट होने के बाद हमें रेड कलर के Beads लगाने हैं। तो दो अंदर की साइड मैंने दो लेयर हैं वो व्हाइट कलर के Beads के लिए है। अब मैं सेम दो लेयर रेड कलर के Beads की लूंगी। सेम प्रोसेस हमें फॉलो करना है। मैंने नीडल को ऊपर की साइड इंसर्ट किया, इसके अंदर मैं Beads को इंसर्ट करूंगी और नीचे की साइड ग्लू लगाने के बाद Beads को अटैच करूंगी। बहुत ही इजीली अटैच हो जाएंगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको भी मेरी तरह jewellery बनाना पसंद है तो jewellery making के लिए जो भी बेसिक मटेरियल है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहो तो वहां से देख सकते हो। फर्स्ट जो लेयर थी रेड कलर के Beads की वो कंप्लीट हो गई है। सेम प्रोसेस को रिपीट करके मैं सेकंड लेयर को भी कंप्लीट कर लूँगी। तो दो दो लेयर हमारी कंप्लीट हो गई है। आपको अगर जितना बड़ा इयररिंग चाहिए आप उतनी ही लेयर्स को रिपीट कर लेना। मैंने यहाँ पे दो दो लेयर की है। नेक्स्ट स्टेप में मैं वापस दो लेयर वाइट कलर के Beads की लगाऊंगी और उसके साइड में वापस से दो लेयर रेड कलर के Beads की लगाऊंगी। मैंने यहाँ पे जो Beads लिए हैं वो इलेवन जीरो साइज के Beads लिए हैं। अगर आपके पास किसी और साइज के Beads हैं तो आप उनसे भी बना सकते हो। प्रोसेस हमारा सेम ही रहेगा, सेम ही हमें बार बार जो कलर्स हैं उनको रिपीट करके दो दो लेयर कंप्लीट करनी है। मैंने पहले सिंगल सिंगल लेयर्स लेने का सोचा था, लेकिन जब मैं उनको लगाने लगी तो वो इतने अच्छे नहीं लग रहे थे। अगर आप डबल लेयर लगाओगे तो वो ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। तो वाइट कलर के जो Beads थे उनकी दोनों लेयर मैंने कंप्लीट कर ली है। अब मैं रेड कलर के Beads से भी दो लेयर को कंप्लीट करूंगी। मैंने यहाँ पे दो बार वाइट एंड दो बार रेड का यूज़ किया है। अगर आपको और बड़ा इयररिंग चाहिए तो आप एक एक लेयर और ले लेना ताकि इसका साइज़ है वो थोड़ा और बड़ा हो जाए। हमारी जो लास्ट लेयर है उसको भी मैं सेम प्रोसेस से रिपीट करके लगा लूँगी। उसी तरीके से मैंने ग्लू की हेल्प से Beads को अटैच किया है। तो सारी लेयर्स कंप्लीट होने के बाद हमें यहाँ पे Gota dori चाहिए। मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर की डोरी ली है जिसको हमने जो इयररिंग का पार्ट बनाया है उसके साइड साइड में अटैच करनी है। ये वाली जो डोरी है आप ग्लू की हेल्प से अटैच करना। अगर thread की हेल्प से आप अटैच करोगे तो इसकी फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी क्योंकि बहुत ही थिन डोरी होती है। तो मैंने नीचे की साइड ग्लू लगाया और ऊपर की साइड डोरी को अटैच करेंगे। एक एंड से हम इसे कट करके दोनों एंड्स को एक दूसरे से अटैच कर देंगे। हमारे इयररिंग का एक पार्ट बन के कंप्लीट हो गया है। अब मैं सेकंड पार्ट बनाऊंगी ऊपर की साइड। तो हमें सेम ही प्रोसेस रिपीट करना है, लेकिन इससे छोटा पार्ट हम बनाएंगे।
सेंटर की तरफ मैंने सेम रेड कलर के Beads को अटैच किया और उसके साइड में मैं वाइट कलर के Beads को लगाऊंगी। यहाँ पे जो वाइट कलर के Beads हैं उनसे मैं तीन लेयर बनाऊंगी। पहले जो हमने बनाई थी वो दो दो लेयर बनाई थी, इस बार मैं वाइट कलर के Beads से तीन लेयर लगा रही हूँ। प्रोसेस हमारा सेम ही रहेगा। नीचे की साइड हमें ग्लू लगाना है और ऊपर की साइड thread के अंदर Beads को इंसर्ट करके नीचे की साइड अटैच कर देंगे। इस वाले इयररिंग को कंप्लीट करने में मुझे टोटल वन आवर का टाइम लगा था। बहुत ही ईजी से स्टेप है, आप भी इजीली इसे घर पे बना सकते हैं। वाइट कलर की लेयर मेरी कंप्लीट हो गई है। इसके बाद मैं रेड कलर के Beads लगाऊंगी। यहाँ पे मैंने जो रेड कलर की लेयर ली है वो दो ली है, तीन नहीं ली है, क्योंकि तीन लगाने के बाद ये बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहा था, इसीलिए मैंने दो ही लिए हैं। सारे Beads लगाने के बाद हम इसे थोड़ी देर ड्राई होने के लिए रखेंगे, उसके बाद ही सीजर की हेल्प से हम इसे कट करेंगे। तो फर्स्ट जो लेयर थी वो हमारी लग के कंप्लीट हो गई है। इसी टाइप से हम सेकंड लेयर को भी कंप्लीट कर लेंगे। दोनों लेयर कंप्लीट करने के बाद हमने जैसे फर्स्ट पार्ट में लास्ट में गोल्डन डोरी लगाई थी, सेम वैसे ही हमें यहाँ पे भी लगानी है। तो यहाँ पे भी मैं ग्लू की हेल्प से ही डोरी को अटैच कर रही हूँ। अगर आपके पास ये गोल्डन कलर की डोरी नहीं है तो आप गोल्डन कलर के Beads का भी यूज़ कर सकते हो। गोल्डन डोरी ज़्यादा अच्छी लग रही थी इसीलिए मैंने इसी को लगाया है। तो डोरी लगाने के बाद साइड से हम इसे कट कर देंगे और अच्छे से अटैच कर देंगे। दोनों जो पार्ट्स हैं वो हमारे बन के रेडी हो गए हैं। थोड़ी देर ड्राई होने के बाद मैं इनको सीजर की हेल्प से कट कर लूँगी। ये वाली जो शीट है वो ईजिली कट हो जाएगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। दोनों पार्ट्स को कट करने के बाद हमें इन्हें एक दूसरे से अटैच करना है। आप चाहो तो ग्लू की हेल्प से भी इन्हें अटैच कर सकते हो या फिर thread की हेल्प से भी इन्हें अटैच कर सकते हो। हमारे इयरिंग का जो बेस था उसको कट करते टाइम मैंने नीचे की साइड थोड़ा एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ा है क्योंकि हमें वहाँ पे हैंगिंग लगानी है। तो आप भी थोड़ा फैब्रिक छोड़ना ताकि हैंगिंग ईजिली लग पाए। दोनों पार्ट्स को कनेक्ट करने के लिए मैं यहाँ पे पहले thread की हेल्प से इनको अटैच करूँगी, उसके बाद मैं ग्लू की हेल्प से भी इनको स्टिक कर दूंगी। दोनों पार्ट्स को कनेक्ट करने के बाद हमें हैंगिंग लगानी है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे वाइट कलर के Beads और वाइट कलर की ड्रॉप्स का यूज़ किया है। वाइट ड्रॉप्स की जगह आप रेड कलर की ड्रॉप्स का भी यूज़ कर सकते हो। नीचे की साइड जो मैंने फैब्रिक छोड़ा था उसी के अंदर मैं नेडल को इंसर्ट करूंगी और thread के अंदर मरून और वाइट कलर के Beads को इंसर्ट करेंगे। उसके बाद लास्ट में हमें ड्रॉप को इंसर्ट करना है। मैंने इस पैटर्न के अंदर Beads को इंसर्ट किया है। आपको जो भी पैटर्न पसंद हो आप उसके हिसाब से Beads को इंसर्ट कर सकते हैं। लास्ट के एक बीड को छोड़ के बाकी सभी के अंदर निडल को ऊपर की साइड वापस निकालेंगे और एक एक करके सेम प्रोसेस से हम हैंगिंग को बनाएंगे। लास्ट पार्ट के लिए बैक साइड में ग्लू की हेल्प से ईयर स्टड लगाएंगे और फिनिशिंग के लिए मैंने यहाँ पे वाइट कॉटन फैब्रिक का ही यूज़ किया है। तो फाइनली हमारे जो ब्यूटीफुल से इयरिंग थे वो बन के रेडी हो गए हैं। I hope आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हो। Thank you for watching my videos. Bye bye, have a nice day.